नमस्कार मित्रों, गणगौर का त्यौहार चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को मनाया जाता है। इस बार गणगौर 24 मार्च 2023 को है। इस दिन गणगौर की अमर सुहाग, अमर पीहर देने वाली कथा अवश्य ही सुननी चाहिए। अमर सुहाग, अमर पीहर वाली कहानी आज हम आपसे शेयर कर रहे हैं फ्रेंड्स। अमर सुहाग वाली कहानी इस प्रकार है। इस दिन आप कहानी तो अवश्य ही सुने, चाहे व्रत करें या ना करें। एक बार भगवान शंकर और माता पार्वती नारद जी के साथ भ्रमण को निकले। चलते चलते वे चैत्र शुक्ल तृतीया के दिन एक गांव में पहुंच गए। उनके आगमन का समाचार सुनकर गांव की श्रेष्ठ कुलीन स्त्रियां उनके स्वागत के लिए स्वादिष्ट भोजन बनाने लगी। भोजन बनाते बनाते उन्हें काफ़ी देर हो गई, किंतु साधारण कुल की स्त्रियां श्रेष्ठ कुल की स्त्रियों से पहले ही थाली में हल्दी और अक्षत लेकर माता की पूजा के लिए पहुंच गई। पार्वती माता ने उनकी पूजा स्वीकार करके सारा सुहाग रस उन पर छिड़क दिया।
वे स्त्रियां अटल सुहाग प्राप्ति का वरदान पाकर लौट गई। उसके बाद उच्च कुल की स्त्रियां अनेक प्रकार के पकवान लेकर गौरा माता के पास पूजा के लिए पहुंची। सोने चांदी से निर्मित थालियों में विभिन्न प्रकार के स्वादिष्ट व्यंजन थे। उन स्त्रियों को देखकर भगवान शंकर ने पार्वती जी से कहा, तुमने सारा सुहाग रस तो साधारण कुल की स्त्रियों को दे दिया, अब इन्हें क्या दोगी? पार्वती जी ने उत्तर दिया, प्राणनाथ, आप इनकी चिंता मत कीजिए। उन स्त्रियों को मैंने केवल ऊपरी पदार्थों से बना रस दिया है, इसीलिए उनका रस धोते ही रहेगा। परंतु इन उच्च कुल की स्त्रियों को अपनी उंगली चीर कर अपने रक्त का सुहाग रस दूंगी। उस सुहाग रस जिससे उनका भाग्य बढ़ेगा, तन मन से मुझ जैसी सौभाग्यवती हो जाएंगी। जब स्त्रियों ने पूजन समाप्त कर दिया, तब पार्वती जी ने अपनी उंगली चीर कर उन पर सुहाग रस छिड़क दिया। जिस पर जैसा छींटा पड़ा उन्हें वैसा ही सुहाग मिला। उसके बाद भगवान शिव की आज्ञा से पार्वती जी ने नदी के तट पर स्नान किया। बालू से शिव मूर्ति बनाकर पूजा करने लगी। पूजन के बाद बालू के पकवान बनाकर भगवान शिव को भोग लगाया। परिदक्षिणा करके नदी तट की मिट्टी से माथे पर तिलक लगाकर दो कण बालू का भोग लगाया। इतना सब करते करते पार्वती जी को काफ़ी समय लग गया। काफ़ी देर बाद जब वे लौट कर आई तो महादेव जी ने उनसे देर से आने का कारण पूछा।
उत्तर में पार्वती जी ने उन्हें झूठ में कह दिया, वह तो अपने भाई भतीजे आदि मायके वालों से मिलने गई थी, उन्हीं से बातें करने में देर हो गई, परंतु महादेव तो महादेव ही हैं, वे कुछ और ही लीला रचना चाहते थे। उन्होंने पूछा, पार्वती जी, तुमने नदी के तट पर पूजन करके किस चीज का भोग लगाया था और स्वयं कौन सा प्रसाद खाया था? स्वामी पार्वती जी ने दोबारा झूठ बोल दिया, मेरे भांजे ने मुझे दूध भात खिलाया है, उसे खाकर ही मैं सीधा यहाँ चली आ रही हूँ। यह सुनकर भगवान शिव भी दूध भात खाने के लालच में नदी की तरफ चल दिए। पार्वती जी दुविधा में पड़ गई। तब उन्होंने मौन भाव से भगवान भोले शंकर का ही ध्यान किया और प्रार्थना की, हे भगवान, यदि मैं आपकी अन्य दासी हूँ तो आप इस समय मेरी लाज रखिए। यह प्रार्थना करते हुए पार्वती जी भगवान शिव के पीछे पीछे चलने लगी। उन्हें दूर नदी के तट पर माया का महल दिखाई दिया। उस महल के भीतर पहुंचकर वे देखते हैं, वहां शिवजी जी के साले सहलज और सा परिवार उपस्थित हैं। उन्होंने माता गौरी और भगवान शंकर का भावभीन स्वागत किया। वे दोनों वहां काफी देर तक रहे। तीसरे दिन शिव पार्वती ने शिव से चलने के लिए कहा। तब शिव जी तैयार हो गए। वे अभी और भी रुकना चाहते थे, परंतु पार्वती जी रूठ कर अकेले ही चल दी। ऐसे में भगवान शंकर पार्वती जी के साथ चलना पड़ा। नारद जी भी साथ साथ चल दिए। चलते चलते वे बहुत दूर निकल गए। उस समय भगवान सूर्य अपने पश्चिम की ओर पधार रहे थे। अचानक भगवान शंकर पार्वती जी से बोले, मैं तुम्हारे मायके में अपनी माला भूल आया हूँ। तो नारद जी कहने लगे, माता आप रहने दीजिए, मैं ही जाकर भगवान की माला लेकर आता हूँ। भगवान से आज्ञा लेकर नारद जी उस महल की तरफ चले। नारद जी को वहाँ पर कोई महल नजर न आया। वहाँ तो दूर तक जंगल ही जंगल था, उसमें हिंसक पशु विचर रहे थे। नारद जी वहां भटकते रहे, सोचने लगे कहीं वे किसी गलत स्थान पर तो नहीं आ गए। परंतु अचानक बिजली की चमक चमक सी नारद जी की ओर बढ़ी और उन्हें भगवान शंकर की माला एक पेड़ पर टंगी हुई दिखाई दी। नारद जी उस माला को उतार कर शिवजी जी के पास पहुंचे और सारा हाल बताया। शिवजी जी ने हंसकर कहा, नारद जी, यह सब पार्वती जी की ही लीला थी। इस पर पार्वती बोली, मैं किस योग्य हूँ? तब नारद जी ने सिर झुकाकर कहा, माता, आप पतिव्रताओं में श्रेष्ठ हैं, आप सौभाग्यवती समाज में आदि शक्ति हैं। यह सब आपके लिए पतिव्रत का ही प्रभाव है। संसार की स्त्रियां आपके नाम स्मरण मात्र से ही अटल सौभाग्य प्राप्त कर रही हैं और समस्त सिद्धियों को बना तथा मिटा रही हैं। तब आपके लिए यह कर्म कौन सी बड़ी बात है महामाए।
गोपनीय पूजन आदि शक्तिशाली तथा सार्थक होता है। आपकी भावना और चमत्कार पूर्ण शक्ति को देखकर मुझे बहुत प्रसन्नता हुई है। मैं आशीर्वाद स्वरूप यही वरदान सभी स्त्रियों को देता हूँ। जो भी गुप्त रूप से गणगौर की पूजा करेंगी उन्हें अमर सुहाग, अमर पीहर की प्राप्ति होगी। तभी से गणगौर की पूजा पति से छुपकर ही की जाती है और इस कहानी को सुना जाता है। कहा जाता है इस कहानी को कहते ना, सुनते ना, हुंकारा भरते ना, सभी को गोरा माता अमर सुहाग अमर पीहर देती हैं। आपको भी मित्रों यदि अमर सुहाग अमर पीहर की यह कहानी अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें। कमेंट बॉक्स में जय गणगौर, जय ईसर महाराज, जय गोरा माता अवश्य लिखें।